हाँ दोस्तों, आपके अपने चैनल Property Gurukul में आपका बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं Rajwant Singh Mohali, real estate mentor, real estate coach, real estate books का author and motivational speaker. आज का जो टॉपिक है बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ये मैंने लिखा है appreciation in rates of real estate. ये किस तरीके से प्रॉपर्टी के रेट बढ़ते हैं, या हम दूसरे लफ्ज़ में ये कहें कि हम अपनी प्रॉपर्टी इन्वेस्टमेंट से ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कैसे कमा सकते हैं। तो उसके ऊपर मैं आज मैंने ये इस कैटेगरी में तीन कैटेगरी में बांटा है, number one, number two, number three, कि किस तरीके से हमारा पैसा बढ़ जाता है प्रॉपर्टी में। तो हम उसके ऊपर आज बात करेंगे। उम्मीद करता हूँ ये टॉपिक आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा, क्योंकि जो बेसिक हैं real estate के, आज वो मैं इसमें डिस्कस करने वाला हूँ। सबसे पहले लिखा है when rupee depreciates with passage of time. आपने कोई प्लॉट लिया और प्लॉट लेके 10 साल 15 साल हो गए, वहाँ पर कोई डेवलपमेंट होनी शुरू हो गई, कोई कॉलोनी आ गई, कोई कुछ हो गई, तो आपका रेट अपने आप बढ़ गया, क्योंकि पैसा महंगाई के हिसाब से प्रॉपर्टी का रेट बढ़ गया तो बढ़ सकता, बढ़ सकता है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन इसमें आपका स्पेशल एफर्ट्स कोई नहीं है। ये तो आपने प्लॉट ले लिया, आपकी किस्मत बोल लो, किस्मत चंगी थी कि किस्मत अच्छी थी, आपने प्लॉट लिया और प्लॉट के रेट अपने आप with the passage of time जैसे जैसे समय बीतता गया और उस तरीके से इसके रेट बढ़ते चले गए। नंबर दो, when market goes up, जब मार्केट में उछाल आता है तो मार्केट में उछाल आने से लोगों ने बहुत पैसे कमाए हैं। 2004-5 ये मतलब इसको हमने विटनेस किया है कि रातों रात में रेट इसके कहीं से कहीं चले जाते थे और आज जो रेट है वो कल नहीं होता था, जो कल रेट है वो परसों नहीं होता था। डेली मतलब उसमें उछाल में रेट अप्रिशिएट होता रहता था। और मैं ये समझता हूँ जिन आदमियों ने 2004 या 5 में पैसे कमाए हैं उनकी क्या कंट्रीब्यूशन है? क्या उनको पहले से असेसमेंट थी कि रेट बढ़ने वाले हैं? बिल्कुल नहीं थी। कुदरती बात है, किस्मत की लगा लो, इसको किस्मत बोल लो, किस्मत की बात है। उन्होंने उन दिनों में पैसे लगा लिए, थोड़ा वेट कर लिया, वेट करने के बाद रेट दो दो गुना, चार गुना, पाँच गुना, छः गुना तक बढ़ गई। अपनी कंट्रीब्यूशन जीरो, कोई कोई वो नहीं कंट्रीब्यूशन थी। कंट्रीब्यूशन तब होती यदि उनको पता होता कि यहाँ पर रेट बढ़ने वाले। कंट्रीब्यूशन तब होती है जब आप कहीं इन्वेस्टमेंट करते हो और इन्वेस्टमेंट करते करते आपको मतलब पता लगता है कि वहाँ पर कौन कौन से प्रोजेक्ट आने वाले, कौन से रोड आने वाली है, क्या उसमें वहाँ हॉस्पिटल आने वाला है। जैसे बठिंडा में अभी थोड़ी देर पहले एम्स आया, तो उस जहाँ लोगों को पता लगा कि यहाँ एम्स की प्लानिंग है, वहाँ लोगों ने ज़मीन खरीदनी शुरू की। ज़मीन खरीदने के बाद जब एम्स की नींव पत्थर रखा गया, नींव पत्थर रखने के बाद जब बना, तो बनने के बाद उसका रेट में Appreciation होती गई। ये तो एफर्ट्स हो सकते हैं, लेकिन एक मार्केट में उछाल आ गया, मार्केट में उछाल आने के बाद आपका रेट दस रुपये से लेकर पच्चीस रुपये, चालीस रुपये तक चला गया, मतलब दो ढाई गुना आपकी इन्वेस्टमेंट, आपका कंट्रीब्यूशन तो कोई ना हुआ।
तीसरे नंबर पर मैंने कहा when there is slump in market, ये है असली बात, शेर के घोंसले से, शेर के मुंह से मांस छीलने वाली बात, बाज के घोंसले से मांस निकालने वाली बात, यह असली बात है। When there is slump in the market, जब मार्केट में स्लम्प हो तब आपने क्या करना है, इसको मैंने स्टार मार्क किया वहां पर, मोस्ट इंपॉर्टेंट टू लर्न लिखा इसको। ये चीज ऐसी है दोस्तों जिसमें आपकी समझ, आपका तजर्बा, आपकी पर्सनैलिटी, आपका कम्युनिकेशन स्किल सब के सब इस्तेमाल करने पड़ते हैं। यदि आप रियली इंटेलिजेंट हो, रियली आपकी कैलकुलेशन बढ़िया है, तो आप इस, इस टाइम में भी आप पैसा कमा सकते हो। मैं ये हमेशा कहता हूं कि ये, ये पैसे कमा गए, ये पैसे कमा गए, ठीक है, मज़ा तो तब है जब ये आके पै-, यहाँ पर आके पैसे कमाए। तो इसमें पैसा कमाने के लिए फिर वही फार्मूले लगते हैं जो real estate की रीढ़ की हड्डी है। वही सबसे पहले मैं बोलता हूँ एनालिसिस करना, कैलकुलेशन करनी, एनालिसिस करो हर तरीके से, उसमें रेट की कैलकुलेशन भी आए, उसके बाद फिर उसका जो कंपैरिजन ऑफ रेट है वो भी हमने देखना है, आसपास देखना है कि रेट ऑफ मतलब कंपैरिजन ऑफ रेट क्या है, दूसरे पास में इसके रेट हैं ज़्यादा है, ज़्यादा क्यों है, यदि वहाँ पर कम है तो कम क्यों है, यदि इस प्रॉपर्टी का रेट कम है तो इसका कम क्यों है, इसको कैसे कैसे ऊपर लाया जा सकता है, इसका रेट को अप्रिशिएट कैसे किया जा सकता है, ये चीज़ें नोट करने वाली हैं। यदि आप ये चीज़ें नोट कर लोगे तो डेफिनेटली आप इन लोगों के साथ साथ इनमें तो पैसे कमा ही लोगे, इनमें भी पैसे कमा लोगे। जबकि ये दोनों इसमें पैसे कमाने इनको मुश्किल होंगे, लेकिन जब आप आदमी जो इन इस चीज़ को फॉलो करेगा वो आदमी अपने real estate investment से बहुत बढ़िया पैसा कमा सकता है। आपको क्या करना है, आपको स्टडी करनी है, सीखना है। Learn before you go to earn. मैंने अपनी किताब Property Karobar se Khushhali में बार बार कहा है, learn before you go to earn. Learn क्या करना है, वही कि आपको कैलकुलेशन आनी चाहिए, आपको उसकी मैनिपुलेशन आनी चाहिए, आपको उसका रेट का कंपैरिजन करना आना चाहिए। कहीं रेट पाँच हज़ार रुपये गज है, कहीं रेट पच्चीस हज़ार रुपये गज है, आपको पता होना चाहिए कि पाँच हज़ार रुपये गज क्यों है, पच्चीस हज़ार रुपये गज क्यों है, यदि कहीं दस हज़ार रुपये गज है तो दस हज़ार रुपये गज पे क्यों है। ये चीज़ें आपको यदि पता लग जाएंगी तो इसको कंपैरिजन ऑफ रेट कहेंगे हम। यदि आपको कंपैरिजन ऑफ रेट करना आ गया तो ये समझो कि ये आपने बिजनेस की, real estate business की रीढ़ की हड्डी पर आपने काबू पा लिया, मतलब रीढ़ की हड्डी बन गई आप उसमें, आपको कोई, आपकी कमर कोई नहीं तोड़ सकता। फिर यदि आपको ये दो तीन चीज़ें सीखने आ गई, करनी आ गई, जिसमें कंपैरिजन ऑफ रेट बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने अपनी वीडियो में पहले बताया था कि बयालीस लाख की घर हमने साढ़े चौबीस लाख में लिया था, वो इसलिए लिया था कि मेरे को कंपैरिजन करना आता था।
ये नहीं थे उसमें लूट नहीं थी, बंदा बयालीस लाख पे अड़ा हुआ है और बयालीस लाख लेते लेते करते करते हमने साढ़े चौबीस लाख में सौदा किया। उसने टक्करें मार ली, तीन महीने चार महीने उसके पास कोई ग्राहक नहीं लगा, क्योंकि वो पैसे ही सबसे ज़्यादा मांग रहा था, पैसे ही मार्केट रेट से ज़्यादा मांग रहा था। हमें कंपैरिजन ऑफ रेट के हिसाब से उसको हमने अठारह लाख रुपए नीचे कर दिया। हमने ये नहीं कि उसको लूट लिया, कोई पैसे ज़्यादा कमा लिए, लेकिन नहीं, हमने डील करी, डील में जो हमें प्रॉफिट आना था प्रॉफिट आया। सिंपल बात यह है, कम, जो ये तीन चीज़ें आपने ध्यान रखना है, कैलकुलेशन, कंपैरिजन ऑफ रेट और मैनिपुलेशन, ये तीन चीज़ें यदि आप ध्यान रखोगे तो आप मंदे में भी, मंदी में भी पैसे कमा लोगे। ये मंदी आएगी तो भी आप पैसे कमा सकते हो यदि आपके पास प्रॉपर स्टडी हो, प्रॉपर डाटा हो। दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगे लाइक कर देना, शेयर कर देना, और आपका कोई सवाल हो कमेंट बॉक्स में। यदि चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन भी दबा लो, ताकि ऐसी वीडियो जो इंपॉर्टेंट वीडियो आपसे मिस ना हो जाए। यार ये इस तरीके की वीडियो के आपको करोड़पति जल्दी से जल्दी करोड़पति बना सकती हैं। थोड़ा सा ध्यान देने की जरूरत है। सीख के काम करोगे तो जल्दी जल्दी काम हो जाएगा, कॉन्फिडेंस के साथ काम हो जाएगा। जब आपके पास कॉन्फिडेंस आ जाता है तो फिर आपको हराने वाला कोई नहीं रहता। तो सिंपल ये है, सीखते जाओ और आगे बढ़ते जाओ। पढ़ेंगे हम, सीखेंगे हम, तभी तो आगे बढ़ेंगे हम। Thank you very much. Rajwant Singh Mohali, आपका दोस्त, आपका सहयोगी।